नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत दिल से स्वागत करता हूँ। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो में सारी जानकारी जरूर देखिए, क्योंकि जानकारी के साथ साथ कुछ गुड न्यूज़ भी है और साथ ही साथ उसके टेक्निकली चार्ट पैटर्न के बेसिस में मैंने किस जगह पे इस कंपनी के ऊपर एंट्री लिया और किस तरीके से मैं टारगेट को फॉलो अप कर रहा हूँ, वो भी मैं आपको यहाँ पे आ, सारे पॉइंट्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिएगा। और हाँ, इस वीडियो में सारा इन्फॉर्मेशन एज एजुकेशन पर्पस में शेयर करूंगा, कोई भी मेरे तरफ से बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं रहेगा। तो फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है टाटा पावर। देखिए, टाटा पावर टाटा ग्रुप के आ, सबसे अभी ट्रस्टेड कंपनी बनते चले जा रहे हैं। मान लेता हूँ टाटा पावर के ऊपर कर्जा है, कितना कर्जा है सबसे पहले बता दूँ, 1.74 के आसपास। तो पहले कितना कर्जा था वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँ तो आप यहाँ पे देखने को मिलेगा कि पहले जो कर्जा था वो 2.34% के आसपास था। अभी धीरे धीरे करके कर्जा कम होते होते 1.7 के आसपास करंट कर्जा देखने को मिला। मतलब करंट ईयर में 1.7% के आसपास कर्जा देखने को मिला। तो देखिए, जो कंपनी 2.34% के आसपास कर्जा लेके चल रहा था वो धीरे धीरे करके कर्जे को कम कर रहा है। क्योंकि देखिए, कर्जा कंपनी इसीलिए ले रहा है क्योंकि कंपनी अभी बहुत ज़्यादा नया नया मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं प्रोडक्ट को और बहुत जगह पे कंपनी का टेंडर मिल रहा है, जिसके चलते कंपनी का आ, खुद के जेब में तो पैसा होना चाहिए उस सारे प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए। जैसे देखिए, कंपनी का और एक प्रोजेक्ट यहाँ पे देखने को मिला, आप खुद ही देख सकते हैं, Tata power arms commission 200 megawatt solar project in Rajasthan. मतलब देखिए, फिर से इस तरीके से जो प्रोजेक्ट है कंपनी का आज नहीं मिला, लगातार मिलते चले जा रहे हैं। तो इसी लगातार प्रोजेक्ट मिलने के कारण कंपनी के जो ग्रोथ है वो लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं और इसी ग्रोथ बढ़ने के कारण कंपनी के ऊपर अपकमिंग टाइम्स में एक अच्छा खासा धमाका भी होने वाला है। तो बेसिकली तो इस तरीके से प्रोजेक्ट अगर मिलता रहे तो कंपनी के हाथ में तो कैश होना चाहिए, कंपनी के हाथ में तो पैसा होना चाहिए कि उसी लिए कंपनी क्या क्या कर्जा उठाया। और बेसिकली कंपनी कर्जा कम कर रहा है तो अच्छी बात है। कंपनी कर्जा कहाँ से कम कर रहा है, अगर कंपनी के रिजल्ट देखूँ तो कंपनी के सेल्स देखिए, कंपनी के सेल्स में एक पॉजिटिव ग्रोथ है और कंपनी के एक्सपेंस को मिटाने के बाद एक पॉजिटिव प्रॉफिट भी ग्रोथ है। कंपनी के हज़ार पचहत्तर करोड़ के आसपास कंपनी का टोटल प्रॉफिट इस बार देखने को मिला। अभी ये देखना कि क्वार्टर फोर में किस तरीके से रिजल्ट आने वाला है। तो एक अंदाजा लगा जा रहा है कि क्वार्टर फोर में रिजल्ट जो है वो अच्छा खासा आने वाला है, क्योंकि पिछले सालों का जो प्रॉफिट था उससे प्रॉफिट ज़्यादा इस बार देखने को मिला है। तो इसी तरीके से प्रॉफिट का अगर ग्रोथ देखने को मिले तो पॉजिटिवली ग्रोथ यहाँ पे होगा, उस कारण की वजह से कंपनी कर्जे को भी कम कर सकता है। अगर बोरिंग्स के बारे में बात करें तो कंपनी का कर्जा देखिए एक ही रेंज के हिसाब से अभी कर्जा है, उतना ज़्यादा बड़ा नहीं, फिफ्टी पर फिफ्टी थाउजेंड करोड़ के ऊपर ही कर्जा है।
और कंपनी के रिजर्व भी है और कंपनी का फिक्स एसेट भी है। जो लोग सोच रहे थे कि कंपनी का अगर कल दिक्कत आए, कोई भी अगर नेगेटिव न्यूज़ आए, तो क्या कंपनी खुद के कर्जे को मिटा सकते हैं, क्या कंपनी स्टेबल हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि कंपनी के हाथ में तो एसेट है। फिक्स एसेट को बेचकर वो पैसा चुका सकते हैं। तो अदानी के हा, क्या हालत हुआ था, अदानी के हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद बिग क्रैश हुआ था, मगर अदानी के ऊपर एक पॉजिटिव पॉइंट लोगों ने नोटिस नहीं किया, मतलब 98% लोग नोटिस नहीं किया, सिर्फ बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन ही वो जानते थे वो पॉइंट को। वो पॉइंट क्या था, कंपनी की कर्जा बहुत ज़्यादा था मगर कंपनी के एसेट भी उससे भी ज़्यादा थे। तो एसेट ज़्यादा होने के कारण कंपनी के ऊपर डूबने का चांस हमेशा कम ही हो जाता है। मान के चलिए आपके एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मान के चलिए आपने 1 लाख रुपया लोन लिया, बैंक से आपने 1 लाख रुपया लोन लिया, मान के चलिए आपके जेब में 1 रुपया भी नहीं है, आपने जो बिजनेस किया पूरा बिजनेस बंद हो गया, तो बैंक अगर आपको बोला बोले कि चलो मुझे मेरा पैसा वापस दो, तो आप कहेंगे मेरे पास तो पैसा नहीं है, मगर बैंक कहेंगे तो चलो आपका कोई एसेट हो तो वो मुझे दे दो। मान के चलिए आपका एक 4 लाख का गाड़ियाँ है, तो 4 लाख गाड़ी को आप बेच सकते हैं, तो उससे वो लोन मिटा सकते हैं। तो इसका मतलब आपका पास तो एक एसेट तो है ना, तो इस एसेट को आप मिटाकर, मतलब एसेट को आप बेचकर उस कर्जे को मिटा सकते हैं। तो कहने का मतलब आप समझ चुके हैं। और बेसिकली मैं टाटा पावर के ऊपर बहुत बुलिश हूँ, सिर्फ मैं नहीं इंस्टीट्यूशन भी इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू करना चाहते हैं। इसीलिए देखिए एफ ने क्या किया, खुद के होल्डिंग को बढ़ाते चले गए और एफ एस डी एस के पास होल्डिंग्स देखिए कंटिन्यूसली ग्रोथ होता रहा और बाकी पब्लिक के पास भी अच्छा खासा होल्डिंग्स देखने को मिले। बेसिकली कंपनीज के ऊपर जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न है उस पैटर्न्स के बारे में चर्चा करूँ तो कंपनीज के ऊपर जो मैं टारगेट लेके चल रहा था वो मुझे लग रहा है इजीली वो टारगेट को अचीव करेंगे, क्योंकि यहाँ पे एक रेंज बना था, उस रेंज हिसाब से इस रेंज के नीचे मेरा स्टॉप लॉस था और मैं यहाँ से वन इस टू थ्री रेशियो का टारगेट लेकर चल रहा हूँ। मेरा टारगेट थर्टी परसेंट के आसपास है, तो थर्टी परसेंट का टारगेट निकल कर आ रहा है फोर हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज़। जब मैंने एंट्री लिया था तब मैं तभी मैंने आपके साथ शेयर किया वीडियो, और आज ही देखिए कंपनी टारगेट अचीव होने के नज़दीक है और जिस तरीके से वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है मुझे लग रहा है वो एक दो दिन में ही टारगेट देने वाला है। तो अभी टारगेट कब होगा वो तो मुझे पता नहीं, मगर मैं होल्ड जरूर करूँगा टारगेट पाने तक। तो कंपनीज के ऊपर आपकी क्या राय है जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन, जिसको हम लोग IRFC नाम से जानते हैं। देखिए IRFC के ऊपर एक बिग अपडेट है जो मैं आपको सबसे पहले दिखाने वाला हूँ। देखिए बिग अपडेट क्या है, देखिए the surprise winners in the race to four hundred four hundred trillion rupees. तो फोर हंड्रेड ट्रिलियन रुपीज़ का सरप्राइज सरप्राइजलिंग सॉरी मतलब सरप्राइज देखा जाए तो कंपनी को मिल चुके हैं और प्रोजेक्ट कंपनी विन कर चुके हैं, मतलब कंपनी को प्रोजेक्ट मिल चुके हैं। तो कितना फोर हंड्रेड देखा जाए तो टोटल ट्रिलियन रुपीज़ का, तो फोर हंड्रेड ट्रिलियन रुपीज़ कोई छोटा मोटा अमाउंट नहीं होते हैं। तो इस बेसिस में डायरेक्टली देखा जाए तो IRFC को एक अच्छा खासा ग्रोथ होने का चांसेस है। तो IRFC जिस तरीके से पैटर्न क्रिएट किया, बहुत सारे लोगों का डाउट हो गया कि आईआरएफसी क्या ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा। देखिए मैं पहले ही बोल चुका हूँ, लंबा जर्नी होने के बाद कभी ना कभी शेयर तो रुकेगा। तो फाइनली यहाँ पे क्या कर रहा है, थोड़ा सा होल्ड कर रहा है और होल्ड करने के बाद अगर यहाँ से फिर से अगर यू टर्न मारे तो यू टर्न से आपको एक पैटर्न दिखेगा, एक कप दिखेगा। उसके बाद अगर छोटा सा अगर हैंडल पैटर्न क्रिएट हुआ तो एक बिग ब्रेकआउट होने के बाद एक लंबा जर्नी यहाँ पे हो सकती है। तो एक अच्छा खासा यहाँ पे बाइंग लेवल यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। एक कप विद हैंडल पैटर्न बनने के बाद फाइनली ब्रेकआउट होने के बाद एक लंबा जर्नी यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर मैं जो ट्रेड मतलब लेने का इंतजार कर रहा हूँ उसके पीछे रीज़न भी है, क्योंकि कंपनी की ईयर ऑफ ईयर बेसिस में रिजल्ट के बारे में बात करूँ तो कंपनी के रिजल्ट जो है वो भी इस बार पॉजिटिव देखने को मिला। मान लेता हूँ पिछले सालों की तुलना से कंपनी का प्रॉफिट इस बार कम होगा, मतलब क्वार्टरली रिजल्ट इस बार कम देखने को मिल सकता है। तो इसके लिए चिंता करने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कंपनी एक फाइनेंस कंपनी है और एक गवर्नमेंट कंपनी है। तो गवर्नमेंट कंपनी का हमेशा यही सिचुएशन देखने को मिलता है, एक ही रेंज के हिसाब से कंपनी का प्रॉफिट को मेंटेन करना। तो देखिए मेंटेनेंस तो कंपनी अच्छे खासा कर रहा है, उसके साथ साथ कंपनी अच्छा खासा कर्जा भी उठा चुके हैं। अगर टोटल बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ तो मतलब 10 साल पहले चले जाएंगे तो सिर्फ 71,000 करोड़ के आसपास कर्जा था, वो अभी 4 लाख करोड़ के ऊपर कर्जा बन चुके हैं। मतलब कर्जा बहुत शानदार है। और उसी हिसाब से अगर रिजर्व के बारे में बात करूँ तो पाँच पाँच हज़ार करोड़ का रिजर्व था, आज करीबन 35,000 करोड़ के आसपास रिजर्व देखने को मिला। तो रिजर्व भी बढ़ा, कंपनी के बोरिंग्स भी बढ़े, तो सब कुछ कंपनी के पॉजिटिव देखने को मिला, जिसके चलते कंपनी के अपकमिंग टाइम्स में एक हाई ग्रोथेबल सिचुएशन यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर आपकी क्या राय है जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है कैम्स। देखिए कंप्यूटर एज मैनेजमेंट सर्विसेज, इस कैम्स के ऊपर बहुत सारे लोगों का मुझे कमेंट्स है कि सर कैम्स का फ्यूचर में मल्टीबैगर बन सकते हैं। देखिए इसके ऊपर एक डिटेल्स वीडियो में जरूर आपके साथ शेयर करूंगा, अगर ज़्यादा से ज़्यादा मुझे कमेंट्स करे तो, क्योंकि कैम्स के ऊपर एक बात मैं जरूर कह सकता हूँ कि कैम्स एक मोनोपोली जैसे बिजनेस एंजॉय करते हैं, क्योंकि कैम्स के एक पॉइंट्स मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करूँ। इसका मार्केट शेयर के बारे में बात करूँ, आप खुद ही देख सकते हैं 69% इसका मार्केट शेयर है किसके ऊपर, म्यूचुअल फंड के ऊपर। तो म्यूचुअल फंड का जो रजिस्टर्ड मार्केट शेयर है उसके ऊपर 69% इसी कंपनी के हाथ में है। तो एक पॉजिटिव थिंकिंग कंपनी के हाथ में है, तो इसलिए कंपनी बहुत आगे बढ़ने का दम रखेंगे। क्योंकि देखिए म्यूचुअल फंड ट्रांसफर एजेंसी का मतलब क्या है, मान के चलिए इंडिया में पचास लोग म्यूचुअल फंड किया है। इस पचास लोग जो म्यूचुअल फंड किए, जब म्यूचुअल फंड को बाई किया गया, कोई भी म्यूचुअल फंड को बाई किया, तब कभी ना कभी उसको तो सेल करना पड़ेगा। सेल नहीं करेंगे तो उसको बेचेंगे कहाँ से? तो सेल जब भी करेंगे तो ये जो बाई सेल का जो ट्रांजेक्शन है उस ट्रांजेक्शन का फीस किसको देना होगा, इस कैम्स को देना होगा। तो इसीलिए बताया जा रहा है कि उसके म्यूचुअल फंड के जो मतलब रजिस्टर मार्केट शेयर है तो उनमें से 69% मोनोपोली इसी के पास है। तो बेसिकली एक मुझे स्ट्रॉन्ग कंपनी लगते हैं और इसके ऊपर डिटेल्स वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स करिए। और इस कंपनी के जो हाई ग्रोथेबल सिचुएशन है वो अभी टेक्निकली चार्ट पैटर्न है, क्योंकि कंपनी के ऊपर देखिए दो बार यहाँ पे क्या बना, शोल्डर क्रिएट किया और उसके बाद क्या हुआ, एक बिग हेड बना, उसके बाद दो बार फिर से शोल्डर बना और फाइनली देखिए ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद कंफर्मेशन भी हो गया। उसके बाद देखिए एक ही जगह पे कंपनी ट्रेड कर रहा है। जब कोई लेवल को ब्रेक करने के बाद एक ही जगह पे ट्रेड करे तो सोचना पॉसिबिलिटी ज़्यादा है वो ऊपर जाने का कोशिश करेंगे। अभी देखिए जो रेंज बना है, इस रेंज को मैं आपके साथ अगर मार्किंग करूँ तो आप खुद ही देख लीजिए, इस रेंज बहुत स्ट्रॉन्ग है। इस रेंज को कंपनी को ब्रेक करना पड़ेगा। अगर इस लेवल को कंपनी ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग दे और वो भी वॉल्यूम के साथ, तो सोचना एक अच्छा खासा ग्रोथ लेवल यहाँ पे देखने को मिल सकता है। और टारगेट कहाँ तक निकल कर आ रहा है, जो मेरा टारगेट निकल कर आ रहा है वो करीबन करीबन 31% के आसपास। और ये 31% के आसपास टारगेट निकल कर आ रहा है वो कंपनी के लाइफ टाइम हाई के नीचे है, तो हायर पॉसिबिलिटी है उस टारगेट तक जाने का वो कोशिश करेंगे। बाकी देखिए आप इस कंपनी के ऊपर किस तरीके से सोचते हैं वो मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो में कुछ अगर नया सीखने को मिले तो एक लाइक जरूर कर देना, उसके साथ साथ दोस्तों के साथ भी शेयर भी कर देना। और हाँ, ये सारे वीडियोस मैं एज ए एजुकेशन पर्पस में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ, तो प्लीज़ एक बार सारे रिसर्च करके ही काम करना, खुद के रिस्क के हिसाब से ही काम करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है जी एम वॉरियर्स लिमिटेड। तो जी एम वॉरियर्स लिमिटेड जो है वो देखा जाए तो बेसिकली चौदह सौ करोड़ का मार्केट कैप के कंपनी है, एक छोटा सा कंपनी है। इस कंपनी के ऊपर एक अपडेट है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। वो अपडेट क्या है? वो अपडेट है कंपनी के ऊपर जो मतलब बैलेंस शीट के ऊपर आप कॉर्पोरेट एक्शन में जाएंगे तो कंपनी का BONUS का अपडेट है। तो कंपनी के BONUS का अपडेट यहाँ पे देखिए 2018 में एक बार BONUS दिया था वन इस टू फोर रेशियो का, 2016 में दिया वन इस टू फोर रेशियो का, दो हज़ार, अ, मतलब चौदह में दिया था वन इस टू फोर रेशियो का। अभी 2024 में कंपनी फिर से एक बार BONUS देने जा रहा है वन इस टू फोर रेशियो का। तो कंपनी का वन इस टू फोर रेशियो का जो BONUS है वो कब मिलेगा वो अभी तक डिस्कशन नहीं किया गया है। यही पे यही बताया जा रहा है कि हर टाइम कंपनी मई मंथ में BONUS दिया है, तो इस बार भी मई मंथ में BONUS देने का चांसेस है। तो कंपनीज के ऊपर एक बार रिसर्च करना, उसके बाद काम करना, क्योंकि मेरे तरफ से सिर्फ अपडेट है, मेरे तरफ से किसी कंपनीज के ऊपर रिकमेंडेशन नहीं है और मेरा कोई भी पेड वर्जन नहीं है। तो प्लीज़ सारी चीज़ों को सीखना है तो इस चैनल के ऊपर बने रहिए, क्योंकि मैं सारी चीज़ मेरे जितना नॉलेज है वो मैं आपके साथ इसी चैनल के माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीज़ सिखाने वाला हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।